मित्रो मेरा नाम उंकार है और मैं महाराष्ट के नानदेड का रहने वाला हूँ, आज मैं आपको मेरे भाई के साथ घटी सची घटना आपको बताना चाहता हूँ, मेरा भाई साइन्स कॉलेज में पढ़ता है और उसके करीब एक छोटा जंगल है और उनको उसी रास्ते से पढ़ता है और रात को उस जंगल से जाना खत्रे से खाली नहीं होता है। उसी रास्ते में एक हनुमान मंदिर पढ़ता है। जब उसके बाहर से निकले तो देखा पंडित जी बाहर खड़े थे। पंडित जी ने मेरे भाई और उसके दोस्तों को रोका और बोला बेटा तुम घर जा रहे हो तो मुझे भी साथ ले चलो मैं भी काफी लेट हो गया दी और वो रोशनी एक बरगत के पेड़ के नीचे से आ रही थी। मेरे भाई ने पीछे मुड़कर उस रोशनी की तरफ जाना शुरू किया तो उनको एकदम सफेद आदमी दिखाई दिया और उसकी आखे भी सफेद ही थी। मेरा भाई बुरी तरह डर गया और भाग कर दोस्तों के पास आया और उनको उस आदमी के बारे में बताया मेरे भाई के दोस्त भी उसको अब देख पा रहे थे और वो जोर-जोर से चिल्ला रहे थे। कौन है तू? कौन है तू? तभी पुजारी जी ने हमें चुप रहने को कहा. अब वो समझ चुके थे कि वो के बुरी आत्मा है. उनको पुजारी जी ने चलते रहने को कहा. वो आत्मा उनकी तरफ देख रही थी, लेकिन पास नहीं आई. थोड़ी देर चलते रहने के बाद उन्होंने पीछे देखा, तो पीछे कोई नहीं था. अब सभी पुजारी जी ने कहा. ठीक है, अब मैं घर जाता हूँ. वो आगे चल रहे थे. उन्होंने फिर पुजारी जी को बतलाने के लिए पीछे मुड़े तो देखा कि पुजारी जी गायब हो गए. वो एक बार फिर घबरा गए. वो माजरे को समझने के लिए पुजारी जी के घर गए तो पुजारी जी खाना खा रहे थे. उन्होंने उनसे पुचा आप कहा गायब ही गए. तो उन्होंने कहा, बेटा मैं तो आठ बचकर तीस मिनट को रोज घर आ जाता हूँ और तुम लोग क्या बात कर रहे हूँ. वो पुजारी से बात किये बिना डर के मारे निक भक्त है. मित्रो ये मेरे भाई के साथ घटी सची घटना है.